Blood vessels में सबसे पहले बात करते हैं आर्टरीज की। Arteries are the one that carry the blood from the heart to your body. और इस डायग्राम के अंदर अगर आप देखें तो ये जो रेड कलर के आपको लाइंस नज़र आ रही है, these are basically your arteries. Arteries जो होती है ये मोर इलास्टिक होती हैं क्योंकि ये डायरेक्टली वेंट्रिकल से ब्लड को रिसीव करती हैं और ब्लड प्रेशर को यही जो है वो कंट्रोल कर रही होती हैं। अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो arteries are consist of three layers. Tunica intima ये सबसे ज़्यादा इनर मोस्ट लेयर होती है और ये सिंपल स्क्वामस एपिथेलियल सेल्स से बनी हुई होती है और ये इलास्टिक फाइबर्स होते हैं। Then we have the tunica media. Tunica media जो होता है ये मिडल लेयर होती है और ये थिक होती है। इसके थिक होने की रीज़न ये होती है कि it is the one that is controlling the blood pressure और इसकी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन जो होती है वो आपकी आर्टरीज को मोर इलास्टिक इन नेचर बनाती हैं। फिर उसके बाद हमारे पास आउटर मोस्ट लेयर जो डार्क रेड कलर की है उसको हम ट्यूनिका एडवेंटिशिया कहते हैं और ये आपके वाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से क्रिएट होती है। देन जब आर्टरीज जो है वो डिवाइड होती है इनटू स्मॉलर वेसल्स में, उनको हम आर्ट्रियोल्स कहते हैं। आर्ट्रियोल्स का एक ही पर्पस होता है कि वो जो है वो ब्लड सप्लाई कर दे मोर टुवर्ड्स द टिश्यूज और ये जो होते हैं फिर ये फर्दर डिवाइड हो जाते हैं इनटू कैपिलरी नेटवर्क। इसके बाद हमारे पास आती है veins. Veins are the one that bring the blood back to your heart. और इस डायग्राम में ये जो ब्लू कलर की है these are representing the veins of your body. इसके स्ट्रक्चर को देखें तो like arteries veins are also consider of three layers. Outer most layer को हम ट्यूनिका इंटिमा कहते हैं जो कि स्मूथ मसल्स लेयर्स होते हैं और उसमें भी सेम एंडोथेलियल सेल्स होते हैं और इलास्टिक फाइबर होते हैं। देन मिडल लेयर को हम ट्यूनिका मीडिया कहते हैं जो कि स्मूथ मसल्स होते हैं, कोलेजन फाइबर्स होते हैं एंड फ्यू इलास्टिक फाइबर होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो ट्यूनिका मीडिया है ये थिन है एज कंपेयर टू आर्टरीज क्योंकि वेन्स जो हैं ये ब्लड प्रेशर को ना मेंटेन करती हैं ना बियर करती हैं। उसके बाद जो आउटर मोस्ट लेयर है वो ट्यूनिका एडवेंटिशिया है। ये अगेन कोलेजन कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है। यहाँ पे आपने एक चीज़ याद रखनी है कि वेन्स और आर्टरीज के अंदर जो जिस लेयर का डिफरेंस आता है वो ट्यूनिका मीडिया होती है। ट्यूनिका मीडिया आर्टरीज के अंदर ज़्यादा थिक होती है जिसकी वजह से आर्टरीज जो है वो ज़्यादा इलास्टिक इन नेचर होती है।
अगेन वेन्स जो हैं वो डिवाइड होते हैं इनटू वेन्यूल्स, और वेन्यूल्स का काम क्या होता है कि वो कैपिलरी नेटवर्क से ब्लड को कनेक्ट करता है और वेन्स के अंदर सप्लाई कर देता है। अब हम बात करते हैं वॉल्स इन वेन की। अगर मैंने आपको याद हो तो मैंने आपको कहा है कि जो वेन्स होती है उसमें ब्लड प्रेशर बहुत हद तक ड्रॉप होता है और समटाइम जब आपकी लेग्स से जो है वो blood against the gravity move कर रहा होता है तो ये बहुत हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं कि blood due to low pressure gravity की वजह से आपके लेग्स में वापस चला जाए। तो then we have the walls in the vein. आपकी जो वेन्स की इनर मोस्ट लेयर जिसको हम ट्यूनिका इंटिमा कहते हैं वो डेवलप होती है टू फॉर्म द वॉल्स, और ये वॉल्स जो होते हैं ये मेक श्योर करते हैं कि आपका ब्लड का जो फ्लो है वो बैकवर्ड नहीं हो और आपका जो ब्लड है वो डायरेक्टली आपके हार्ट में चला जाए। ये सिर्फ आपके lower parts of the body में प्रेजेंट होते हैं क्योंकि आपकी lower part of the body में सबसे ज़्यादा ग्रेविटी एक्ट कर रही होती है। अगर आप इस डायग्राम को देखो तो यहाँ देखेंगे जो वाल्स जब क्लोज होंगे तो आपका ब्लड जो है ये यूनिडायरेक्शनल होगा, लेकिन अगर वॉल्स ओपन होंगे तो आपका ब्लड जितना ऊपर जा रहा होगा उतना ही आपका ब्लड नीचे आ जाएगा और आपका ब्लड जो है वो हार्ट तक रीच नहीं हो सकेगा। अब हम बात करते हैं कैपिलरीज की। आर्टरीज डिवाइड होती हैं इनटू आर्ट्रियोल्स, आर्ट्रियोल्स डिवाइड होती हैं into meta arterioles and then they create the capillaries network. Capillaries network सिर्फ आपके सिंगल लेयर ऑफ सेल्स से क्रिएट होती हैं और ये इतने स्मॉल होती हैं कि समटाइम्स आपने देखा होगा कि आपकी आइज के अंदर रेड लाइन अपीयर हो जाती है। ये रेड लाइन बेसिकली आपकी कैपिलरीज को शो कर रही होती है। इनका size seven to nine micrometer in diameter होता है और ये आपकी ज़्यादा से ज़्यादा वन मिलीमीटर लॉन्ग होती है और इनके अंदर कोई स्मूथ मसल नहीं होता। इनका एक ही सिग्निफिकेंस है कि ये आपके ब्लड को सप्लाई करते हैं towards your tissues and cells और ये एक्सचेंज ऑफ मटेरियल के लिए एक बेड क्रिएट कर देती है और आपका जो ब्लड प्रेशर मेंटेन हो रहा होता है, रेगुलेट हो रहा होता है, ये भी यहीं पे हो रहा होता है। अब हम बात करते हैं आर्टरीज की कंस्ट्रक्शन एंड रिलैक्सेशन को, जिसको हम वैसोडाइलेशन और वेसल कंस्ट्रक्शन कहते हैं। जब आपकी Blood Vessels का डायमीटर इंक्रीज होगा due to your second layer of the smooth muscle, इसको हम वेसल डायलेशन कहेंगे।